Aslamualikum viewers, कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे, फिट होंगे। आज मैं लेके आई हूँ chocolateicecream की ऐसी Recipe, ना तो इसमें कोकोनट पाउडर जाएगा, बहुत ही आसान सी Recipe है। आते हैं हम अपनी Recipe की तरफ। सबसे पहले मैंने ब्लेंडर लिया है, इसमें मैं शामिल करूँगी ओरियो बिस्किट। जी, दो पैकेट आपने ओरियो बिस्किट के लेने हैं, जिसमें छः से पाँच अदद इसमें बिस्किट होते हैं। ये आपने ब्लेंडर में डाल के इसको पीस लेना है। जी, ये देख सकते हैं। अक्सर लोगों के पास कोकोनट पाउडर अवेलेबल नहीं होता। जी, ये बहुत ही अवेलेबल चीज़ें हैं, ये आप इस्तेमाल कर लिया करें। जी, चैनल पे मेरे नए हैं, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। जी, यहाँ पे मैंने इसको ब्लेंड कर लेना है, बिल्कुल बारीक पीस लेना है। जी, ये देख सकते हैं। अब मैं इसको निकाल लूँगी। जी, ये देखें बारीक पीस। जी, ये देख सकते हैं। अब मैं इसमें क्रीम ऐड करूँगी ब्लेंडर में। जी, क्रीम को मैंने दो घंटे फ्रीज़ किया था। जी, ये देख सकते हैं जमी हुई है। ऐसा करने से क्रीम अच्छे से बीट होके साइज़ में डबल से ट्रिपल हो जाती है। जी, यहाँ पे हम इसको दस मिनट के लिए अच्छे से बीट करेंगे। जी, या ये आप बीटर से भी बीट कर सकते हैं और ब्लेंडर में भी डालकर बीट कर सकते हैं। टू टीस्पून इसमें मैं शुगर ऐड करूँगी। जी, ये देख सकते हैं। जी, अब मैं इसमें शामिल कर दूँगी बिस्किट। जी, ये देख सकते हैं, जिसको मैंने अच्छे से पीस लिया था। थोड़ा सा इसमें ऐड करेंगे और इसको ब्लेंड करेंगे अच्छे से। इससे बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मज़े का फ्लेवर आता है, चॉकलेट फ्लेवर। जी, ये देख सकते हैं। बाकी जो रह गई है वो फिर मैं इसमें ऐड करूँगी। अब इसको हम एक बॉल में निकाल लेंगे। जी, ये देखें, मेटल का मैंने एक बॉल लिया है ताकि इसमें अच्छे से जम जाए। जी, ये देख सकते हैं, इसको हमने निकाल लेना है और दो घंटे के लिए इसको फ्रीज़ करना है। जी, ये एक घंटा या डेढ़ घंटे में ये फ्रीज़ हो जाती है। इसको हम फ्रीज़ कर लेंगे। जी, ये देख सकते हैं। जी, ये देखिए फ्रीज़ हो चुकी है, बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर आ चुका है। दो घंटे के बाद मैंने इसको निकाल लिया है। जी, ये देख सकते हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही प्यारी सी लुक आ चुकी है। ओके जी, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो सबको पसंद आई होगी। Bye bye, take care.